नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T A U G C net J R F Hindi साहित्य के अंतर्गत हम अपनी इकाई आठ हिंदी नाटक पढ़ रहे हैं और इसमें हमने भारतेंदु हरिश्चंद्र के अंधेर नगरी और भारत दुर्दशा दो नाटक कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली हमारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें चेक कर सकते हैं। आज हम इकाई आठ के अंतर्गत जो अपना स्कन्दगुप्त नाटक है जयशंकर प्रसाद जी का, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले अगर हम जान लें जयशंकर प्रसाद के नाटकों को याद किस तरीके से आपने करना है, क्योंकि बहुत बार परीक्षा में जयशंकर प्रसाद के नाटकों को क्रमानुसार पूछा जाता है। तो यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक अपनाई है मैंने इनके नाटकों को याद करने की, और बिल्कुल क्रम वाइज ही ये याद हम इसको इस तरीके से रख सकते हैं। अगर आपको इसमें याद करने में सुविधा यहाँ से हो रही है तो आपके लिए बेहद उपयोगी है। और इसके साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ें तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, यहाँ पर क्लिक करके आप मुझे टेलीग्राम लिंक में भी आप जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि जयशंकर प्रसाद के जो नाटक हैं उनको हम याद कैसे रख सकते हैं। जितने भी इन्होंने नाटक लिखे हैं तो लगभग इन्होंने बारह नाटक लिखे हैं और उन बारह के बारह नाटकों को हम देखिए इस दो तीन पंक्तियों से उसको ईजिली याद रख सकते हैं। तो देखिए, सज्जन का कल्याण हुआ करुणा और प्रायश्चित से। तो कोई सज्जन पुरुष है उसका कल्याण हुआ है करुणा और प्रायश्चित से, ठीक है। फिर राजा विशाख के शत्रु के यज्ञ में की गई थी कामना। दूसरे जो इसका वाक्य है देखिए, राजा विशाख के शत्रु के यज्ञ में कोई कामना की गई थी। क्या कामना की गई थी देखिए कि स्कन्दगुप्त एक घूंट पीकर चंद्रगुप्त का स्वामी बना या बने, जैसे भी आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। एक बार इसको कंप्लीट पढ़ता हूँ। सज्जन का कल्याण हुआ करुणा और प्रायश्चित से, राजा विशाख के शत्रु के यज्ञ में की गई थी कामना कि स्कन्दगुप्त एक घूंट पीकर चंद्रगुप्त का स्वामी बने। तो देखिए जो जो भी मैंने इसमें ब्लू और रेड से जिनको मार्क किया हुआ है या जिनको लिखा हुआ है वही क्या है इनके नाटक हैं। तो सज्जन से सज्जन ही इन्होंने लिखा था उन्नीस सौ दस में। कल्याण से बनता है कल्याणी परिणय, तो इनका जो दूसरा नाटक है देखिए कल्याणी परिणय उन्नीस सौ बारह में इन्होंने लिखा था, ठीक है। तीसरा जो इनका नाटक है देखिए वो है करुणालय, और करुणा जहाँ ऊपर लिखा है करुणा, तो करुणा से क्या बनेगा करुणालय, तो ये भी इन्होंने उन्नीस सौ बारह में लिखा। तो उन्नीस सौ बारह में इनके दो नाटक हुए हैं, सबसे पहले आया कल्याणी परिणय और उसके बाद करुणालय। फिर प्रायश्चित के लिए देखिए प्रायश्चित ही लिखा है ये उन्नीस सौ तेरह में। राजा से क्या बनता है राज्यश्री, तो राज्यश्री उपन नाटक इनका जब कब आया उन्नीस सौ पंद्रह में। विशाख से विशाख ही ये उन्नीस सौ इक्कीस में। शत्रु का मतलब है अजात शत्रु, तो अजात शत्रु जो नाटक लिखा इन्होंने ये लिखा उन्नीस सौ बाईस में। यज्ञ, यज्ञ का मतलब है जनमेजय का नाग यज्ञ नाटक उन्नीस सौ छब्बीस। कामना से कामना ही उन्नीस सौ सत्ताईस में। स्कन्दगुप्त उन्नीस सौ अट्ठाईस और एक घूंट ये भी इन्होंने कब लिखा उन्नीस सौ तीस में। चंद्रगुप्त उन्नीस सौ इकतीस और ध्रुव स्वामिनी उन्नीस सौ तैंतीस।
ठीक है, तो स्वामी से देखिए क्या है, ध्रुव स्वामिनी। तो ये थी इनको याद रखने की थोड़ी सी ट्रिक। तो जितने भी हमने इनके नाटक शीर्षक से ही पता चलता है देखिए कि जयशंकर प्रसाद किस तरीके के नाटककार हैं जिन्होंने इतिहास की बात कही हो, ठीक है, इतिहास के पुरुषों की बात की हो या फिर इतिहास की घटनाओं की बात की गई हो, तो इसलिए ऐतिहासिक नाटककार के रूप में हिंदी साहित्य में अपना जो विशेष स्थान बनाया है जयशंकर प्रसाद जी ने। तो ये थे लगभग ग्यारह बारह इनके जो नाटक जो मैंने आपके बीच में रखे। आई होप आप लोगों को ये वाली जो ट्रिक है ये पसंद आई होगी। अगर आपको अच्छी लगे तो आप इसको ज़रूर अपना सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं जो इनका नाटक है स्कन्दगुप्त, उसके बारे में। तो स्कन्दगुप्त का जो रचना वर्ष है देखिए, ये मैंने पहले भी आपको बता दिया कि 1928 में लिखा था इन्होंने। अगर हम इसके विषय की बात करें कि इसमें किस चीज़ को लेकर के ये लिखा गया है, तो इसमें देखिए कुमारगुप्त के विलासी साम्राज्य की उस स्थिति का चित्रण हुआ है जहां आंतरिक कलह, संघर्ष और विदेशी आक्रमण के फलस्वरूप उसके भावी क्षय के लक्षण प्रकट होने लगे थे। तो देखिए गुप्त जो साम्राज्य है, मतलब उसके आंतरिक जो कलह और संघर्ष था और विदेशी आक्रमण के परिणाम स्वरूप उसके भावी क्षय के जो लक्षण प्रकट होने लगे थे, उसका इसमें चित्रण किया गया है कि उस समय गुप्त वंश में किस तरीके से गुप्त साम्राज्य में एक तरीके से सेंध लग गई थी, अपने ही लोग उसमें क्या हो गए थे, अपने साम्राज्य के खिलाफ हो गए थे। ठीक है, तो यही चीज़ क्या है, इसका केंद्रीय विषय है। अगर हम इसके नाटकों के अंकों की बात करें तो इस नाटक में देखिए पांच अंक हैं और प्रकार मैंने आपको पहले भी बता दिया कि ऐतिहासिक नाटक है, है ना। जयशंकर प्रसाद जाने जाते हैं ऐतिहासिक नाटक नाटकों के लिए। और इसमें देखिए इन्होंने पाश्चात्य और भारतीय नाट्य विधियों का सुंदर समन्वय किया हुआ है। तो देखिए इस नाटक में इन्होंने क्या किया है, जो भारतीय और पाश्चात्य जो नाट्य विधियां हैं उनका प्रयोग किया है। तो देखिए कहाँ से हमें पता चलता है कि ये भारतीय हैं और कहाँ से हमें पता चलता है कि ये पाश्चात्य हैं। तो उनमें जो कथा वस्तु, गीत योजना, रस योजना, उदात्त नायक, विदूषक आदि, ये जो चीज़ें हैं ये भारतीय नाट्य कला से लिए गए हैं। अगर हम बात करें पाश्चात्य नाट्य विधि से या नाट्य कला से, तो इसमें देखिए जो कार्य व्यापार है, अंतर्द्वंद्व है, संघर्ष और व्यक्ति वैचित्र्य है, ये जो तत्व आए हैं ये कहाँ से आए हैं, ये पाश्चात्य नाट्य कला से लिए गए हैं। क्लियर है? तो इन दोनों चीज़ों में भारतीय और पाश्चात्य जो नाट्य विधियां हैं या नाट्य कलाएं हैं उसमें इन्होंने समन्वय बिठाने की कोशिश की है। तो ये बड़ी उपलब्धि मानी जाती है जयशंकर प्रसाद जी की। ठीक है, और जो स्कन्दगुप्त नाटक है इसमें भी इसी में ये चीज़ देखने को मिलती है। ठीक है, अंतः एवं बहिर्द्वंद्व का सफल निर्वह हुआ है। तो देखिए आंतरिक और बाहरी जो द्वंद्व है उसका भी इसमें सफल निर्वह हुआ है। जो जो स्कन्दगुप्त है, जो नायक है इस नाटक का, उसी के माध्यम से ये चीज़ भी हमें देखने को मिलती है।
फिर देखिए, इससे पहले हमने पढ़ा कि जो नाटक हैं कुछ एक दुखांत हैं, कुछ एक सुखांत हैं। तो ये वाला जो नाटक है देखिए, ये ना दुखांत है ना सुखांत है, बल्कि दोनों का क्या है एक तरीके से मिश्रण है कि ये प्रसादांत नाटक है, जहाँ पर जो लक्ष्य में तो वो पूरा हासिल उसको हो जाता है स्कन्दगुप्त को, ठीक है, वो अपने साम्राज्य की रक्षा भी कर लेता है, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर अगर देखा जाए तो वो कहीं ना कहीं वो एक तरीके से निराश है, अधूरा है, क्योंकि वो, वो जो जिससे प्रेम करता था उसको वो अंत तक अंत में नहीं पा पाता है, ठीक है। तो अगर साम्राज्य की दृष्टि से देखा जाए तब तो वो क्या था, सही था, ठीक है, कि उसका अंत अच्छे से हो गया था, उसको सब चीज़ों में सफल रहा, लेकिन अगर व्यक्तिगत तौर पर वो सफल नहीं हो पाया था अपने प्रेम को पाने में, ठीक है। तो इसलिए इसको क्या नाटक कहा जाता है, प्रसादांत नाटक कहा जाता है। क्लियर है? तो ये थी स्कन्दगुप्त के बारे में थोड़ी सी इसकी भूमिका, इंट्रोडक्शन जैसी कि क्या क्या चीज़ें इसमें शामिल हैं, और अक्सर प्रश्न यहाँ से ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ये मैं बार बार कहता हूँ, या नाटक कैसा है, नाटक में किन विधियों का समन्वय हुआ है, और जो कैसा किस तरीके का नाटक है, दुखांत है, सुखांत है, है ना। तो ये चीज़ें हैं। अब हम देख लेते हैं इसके प्रमुख पात्रों के बारे में, क्योंकि पात्रों की चर्चा के बिना नाटक एक तरीके से क्या है, अधूरा है, और नाटक से अगर हमने प्रश्न जानने हैं तो वो भी क्या है, इनकम्प्लीट ही रहेगा। तो इसका जो नायक है देखिए, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि स्कन्दगुप्त हैं, है ना, स्वाभिमानी है, नीतिज्ञ है, देश प्रेमी है और स्त्रियों का सम्मान करने वाला। तो ये बहुत सारी उसकी कुछ एक विशेषताएं हैं, ठीक है। और जब नाटक आप पढ़ेंगे, है ना, तो तब आपको सारी चीज़ें इनके बारे में पता चल जाएंगी। अगर आप नाटक की पीडीएफ चाहते हैं तो आप टेलीग्राम लिंक के साथ जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से लिंक के ऊपर क्लिक करके सीधा ही मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। अगले जो पात्र हैं देखिए वो हैं कुमारगुप्त। ये मगध का सम्राट जो महाविनायक है। थोड़ी थोड़ी यहाँ पर इनके बारे में जानकारी दे दी गई है। धातुसेन है जो कुमारदास के प्रच्छन्न रूप में सिंहल का राजकुमार है, सिंहल का राजकुमार है। तो यहाँ पर सिंगल हो गया है तो इसको आप सही कर दीजिएगा, सिंहल होगा यहाँ पर, सिंहल का राजकुमार है। सिंहल का मतलब जो आजकल का श्रीलंका है, ठीक है। देवसेना, देवसेना जो है वो बंधु वर्मा की बहन जो गरीबों व असहायों की सेवा में अपना जीवन अर्पित कर देती है, ठीक है ना। उसके बाद विजया है जो मालवा के धन कुबेर की कन्या है, और मालिनी जो मातृगुप्त की प्रणयिनी है। तो ये थे प्रमुख पात्र। अन्य जो पात्र हैं देखिए, सबसे पहले आता है इसमें गोविंद गुप्त। तो जो गोविंद गुप्त है देखिए, ये कुमार गुप्त का क्या है, भाई है, जो कुमार गुप्त हमने पहले पढ़ लिया था। उसके बाद आता है पुरुगुप्त। तो ये क्या है, जो कुमार गुप्त है उसका जो ये छोटा पुत्र है, ठीक है ना।
फिर पर्णदत्त हैं। पर्णदत्त मगध का महानायक है। चक्रपालित पर्णदत्त का पुत्र है, जबकि बंधु वर्मा और भीम वर्मा क्या हैं, ये भाई हैं, ठीक है। और बंधु वर्मा कौन है, जो मालवा का राजा है, क्लियर है ना। फिर मातृगुप्त है, तो ये क्या है, एक काव्यकर्ता या कालिदास, ठीक है। और उसके बाद प्रपंच बुद्धि, तो जो प्रपंच बुद्धि है ये बौद्ध कापालिक। शर्वनाग है, ये अंतर्वेद का विषयपति है, ठीक है। धातुसेन है, ये सिंहल का क्या है, राजकुमार है, ये हमने पहले भी बात कर ली थी। भटार्क जो है ये नवीन महाबलाधिकृत है ना, तो ये नवीन महाबलाधिकृत है। पृथ्वीसेन जो है ये मंत्री कुमार मात्य है और खिंगिल ये हूर्ण आक्रमणकारी हैं। इसके अलावा देखिए मुदगल जो विदूषक है, प्रख्यात कीर्ति देवकी, देवकी जो है देखिए ये कुमारगुप्त की बड़ी रानी है, जबकि अनंत देवी जो कौन थी उनकी छोटी रानी थी। जयमाला मालवा की रानी है, जबकि कमला जो है वो देखिए वो कौन है, भट्टारक की जननी है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको हो सकता है यहाँ पर याद ना रहें, तो इसीलिए आपने एक बार से उपन्यास को ज़रूर देखना है। जो प्रमुख पात्र हैं वो मैंने आपको बता दिया है कि कौन-कौन से हैं। यहाँ से ये पात्र मैंने इसलिए रखे हैं आपके बीच में क्योंकि शरभनाग, धातुसेन, इनके बारे में कई बार पूछा गया है। अनंत देवी खासकर इसके जो महिला पात्र हैं, देखिए स्त्री पात्र हैं, उनको भी पूछा गया है, ठीक है ना। तो इनके जो कथन हैं वो कौन-कौन से हैं यहाँ पर हालांकि मैं नहीं रख पा रहा हूँ, लेकिन स्कन्दगुप्त नाटक का जो पहला ही, जैसे ही हम स्टार्टिंग में उसको पढ़ते हैं कि अधिकार सुख कितना मादक है, ठीक है ना, तो वहाँ पर जो स्कन्दगुप्त है उसकी जो अधिकारों के प्रति एक उदासीनता दिखाई गई है वो हमें वहाँ पर देखने को मिलती है। तो और वो वाला जो इनका कथन है वो बहुत बार पूछा जाता है परीक्षा में, ठीक है। तो इससे पहले एक बार जो है शायद देवसेना का या किसी का कथन पूछा गया था, जो उसका स्वागत कथन था उसके बारे में भी पूछा गया था। तो कथन को याद करना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो चलिए ये तो होगी पात्रों की बात। अब हम देख लेते हैं इसके संक्षेप में कि स्कन्दगुप्त संक्षेप में क्या है। तो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। देखिए, स्कन्दगुप्त जो है प्रसाद का सर्वोत्तम नाटक है। गुप्त साम्राज्य के सम्राट कुमारगुप्त विलासी हैं। वे अपनी छोटी रानी अनंत देवी के प्रभाव में हैं। अनंत देवी अपने पुत्र पुरुगुप्त को राज्य दिलाना चाहती है। बड़ी रानी देवकी असहाय है। उसका पुत्र स्कन्दगुप्त योग्य है, वह अपने अधिकारों के प्रति उदासीन है। तो देखिए यहाँ से हमें पता चल रहा है कि जो स्कन्दगुप्त है वो अपने अधिकारों के प्रति क्या है, उदासीन है। तभी तो उनका जो पहला ही हमें जो संवाद है वो देखने को मिलता है, जो उन्होंने पहले ही बात कही है कि अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, ठीक है, और योग्य है वो, लेकिन वो अपने अधिकारों के प्रति क्या है, उदासीन है। उसके बाद है मालवा राज्य पर विदेशियों का आक्रमण होता है। स्कन्दगुप्त रक्षा के लिए जाता है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि स्कन्दगुप्त नाटक में जो है वो किस राज्य पर विदेशी आक्रमणकारियों के खिलाफ युद्ध करने जाता है, तो वो है मालवा राज्य पर, ठीक है ना।
राजधानी में अनंत देवी कुचक्र रचती है। कुमारगुप्त का निधन होता है। मंत्री पृथ्वीसेन महादंडनायक और महाप्रतिहारी अंतर्विद्रोह नहीं चाहते, अतः आत्महत्या कर लेते हैं। भटार्क अनंत देवी के साथ है। बौद्ध कापालिक प्रपंच बुद्धि भी इन्हीं लोगों के साथ मिला हुआ है। तो देखिए अंतरकल है, मतलब राज्य के अंदर ही कुछ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि वो कुछ अगर रच रहे हैं, जिसमें अनंत देवी जो है एक तरीके से उनका क्या है, सरगना है, ठीक है। और कुछ लोग क्या करते हैं कि वो नहीं चाहते कि अंतर्विद्रोह हो, इसलिए वो क्या कर देते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। जैसे मंत्री पृथ्वीसेन हो गया, महादंड नायक हो गया, महाप्रतिहारी हो गया, है ना। तो ये क्या कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। भट्टारक अनंत देवी के साथ है और बौद्ध कापालिक प्रपंच बुद्धि भी इन्हीं लोगों के साथ मिला हुआ है। तो देखिए विलन का काम कौन कर रहे हैं इसमें, भट्टारक अनंत देवी और जो बौद्ध कापालिक प्रपंच बुद्धि है, है ना। ये क्या कर देते हैं, इन्हीं लोगों के साथ होते हैं। अनंत देवी जो है वो देवकी की हत्या कराना चाहती है, क्लियर है। शर्वनाग को उसके लिए तैयार किया जाता है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि अनंत देवी की हत्या करने के लिए किसे तैयार किया जाता है, तो वो है आपका शर्वनाग। लेकिन उसकी जो साध्वी पत्नी रामा होती है, देखिए वो उसका क्या करती है, विरोध करती है। ठीक समय पर पहुंचकर स्कन्दगुप्त देवकी की रक्षा करता है। नेक्स्ट है देखिए, माता के साथ स्कन्दगुप्त उज्जैनी जाता है। वहां उसका राज्याभिषेक होता है। स्कन्दगुप्त मालवा के धन कुबेर की कन्या विजया की ओर आकर्षित होता है। तो देखिए विजया की ओर वो क्या है, आकर्षित होता है। मालवा की जो कुमारी देवसेना है वो स्कन्दगुप्त को चाहती है। विजय को यह विश्वास है कि देवसेना के सामने स्कंद हमें स्वीकार नहीं करेगा। तो यहाँ पर देखिए विजय ये सोचती है कि वो एक तरीके से अपने आप को कम आंकती है किससे, देवसेना से, और ये अपने मन ही मन में बिठा बात बिठा लेती है कि जो स्कंद है वो देवसेना को छोड़कर मेरे पास नहीं आ सकता, ठीक है, कि ऐसा वो सोचती है। इसकी प्रतिक्रिया स्वरूप वह भटार्क को वर्ण करती है। तो इसलिए वो क्या कर देती है, भटार्क को ही वर्ण कर लेती है। देवसेना को ज्ञात हो जाता है कि स्कन्दगुप्त वस्तुतः विजय की ओर, विजया की ओर होगा, या विजय हो गया, इसको आप ठीक कर लीजिएगा, विजया की ओर आकर्षित है, अतः उदासीन हो जाती है। तो देखिए जब देवसेना को ये पता चलता है कि जो स्कन्दगुप्त है वो किसको चाहता है, विजया को चाहता है, उसकी ओर अट्रैक्शन है उसका, तो इसलिए वो क्या हो जाती है, उदास हो जाती है। और राज्याभिषेक के उपरांत अनंत देवी मुक्त होकर पुनः हुणों से मिलकर विद्रोह कर देती है। देखिए जैसे उसका राज्याभिषेक हो जाता है और जो अनंत देवी है वो फिर से क्या कर देती है, हुणों से मिलकर विद्रोह कर देती है। भटार्क उसका साथ देता है और ठीक समय पर युद्ध में वह कुंभा का बांध काट देता है। स्कन्दगुप्त सेना के साथ बह जाता है और साम्राज्य की शक्ति क्षीण हो जाती है।
तो देखिए इस तरीके से पूरा का पूरा कुचक्र चल रहा है। स्कन्दगुप्त पुनः सैन्य संगठन करता है और भट्टारक उसके साथ है। अब देखिए अब भट्टारक जो है वो उसके साथ आ जाता है। विजया स्कन्दगुप्त का प्रेम पुनः प्राप्त करना चाहती है, पर विफल होने पर वह आत्महत्या कर लेती है। विजया का रत्नगृही मिल जाता है, उससे सेना संगठन में सुविधा होती है। युद्ध होता है और हूण पराजित होते हैं। स्कन्दगुप्त पुरुगुप्त को ही राज्य दे देता है, स्वयं आजीवन कुमार ही रहता है। तो देखिए वो पुरुगुप्त को राज्य दे देता है और इस तरीके से ये नाटक यहाँ पर संपन्न हो जाता है। तो इसलिए हमने पहले भी बात की थी, तो इसका जो अंत है वो ना तो दुखांत है ना सुखांत है, ठीक है, इसलिए इसको प्रसादांत नाटक कहा जाता है। अब इसकी समीक्षा देख लेते हैं थोड़ी सी कि किस अंक में क्या क्या चीज़ें हैं। हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाए। प्रथम अंक में देखिए गुप्त साम्राज्य में आंतरिक विद्रोह और सम्राट कुमार गुप्त के विलासपूर्ण जीवन में गुप्त साम्राज्य की शांति व्यवस्था अशांति में तब्दील हो जाती है, ये दिखाया गया है पहले अंक में, ठीक है, कि उसमें जो विलासिता है राजा की कुमार गुप्त की वो दिखाई गई है और उसकी जो शांति व्यवस्था है वो अशांति में बदल जाती है। फिर सेकंड जो इसका अंक है देखिए, उसमें स्कन्दगुप्त लक्ष्य के लिए प्रयत्नशील है, परंतु उसके सामने पहली समस्या क्या है, अपने घर की ही है, गृह संघर्ष है, और दूसरी दुश्मनों के क्रूर प्रहार से देश की रक्षा है। स्कन्दगुप्त पहले कुसुमपुर पहुंचकर अपनी मां की रक्षा करता है और फिर सैन्य शक्ति संगठन कर राज्य प्राप्त करता है। ये बात है दूसरे अंक में। तीसरे अंक में देखिए प्रपंच बुद्धि भटार्क और अनंत देवी की षड्यंत्रपूर्ण योजनाओं का स्कन्दगुप्त द्वारा सामना किया जाना, स्कन्दगुप्त व मातृगुप्त द्वारा देवसेना की रक्षा, पश्चिमोत्तर सीमा की ओर दुश्मनों का सामना, रणक्षेत्र में भटार्क का दुश्मनों के साथ मिल जाना, पता चलने के बाद उसे क्षमा करना, लेकिन जो कृतघ्न भटार्क का स्कंद के साथ विश्वासघात, स्कन्दगुप्त की सेना को कुंभा पार करते समय बांध काटकर विपत्ति में डाल देना इत्यादि, ये चीज़ कहाँ आती है, तीसरे अंक में आती है। जबकि चौथे अंक में स्कन्दगुप्त को विपरीत परिस्थितियों में बिल्कुल अकेला दिखाया गया है। तो ये वाला हो सकता है कि किस अंक में स्कन्दगुप्त को विपरीत परिस्थितियों में अकेला दिखाया गया है, तो ये है चौथा अंक। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए। पंचम अंक में देखिए सैन्य संचालन में भटार्क की अदम्य वीरता और सूझबूझ के कारण विपक्षियों का एक महत्वपूर्ण गढ़ टूट जाता है। अनंत देवी और धर्म संघों में विरोध की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और दूसरी ओर पर्णदत्त के अनुपम सहयोग से स्कन्दगुप्त को धनराशि की उपलब्धि, आर्यवर्त के गौरव की रक्षा, पारिवारिक अशांति पर विजय प्राप्त करना तथा स्कन्दगुप्त के सारे प्रयत्नों का सफल होना दिखाया गया है। तो इस तरीके से ये क्या है, प्रसादांत नाटक है कि वहाँ पर सारी चीज़ें उसको मिल तो जाती हैं, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर वो एक तरीके से क्या है, अधूरा ही रह जाता है। तो ये थे इसके प्रत्येक अंकों के बारे में कि किस अंक में कौन सी बात दिखाई गई है। इसके अलावा इस नाटक से जो प्रश्न बनने की संभावना है वो यही है कि कौन से पात्र के कौन से कथन हैं। अगर आप चाहते हैं कि वो वाली वीडियोस भी मैं आपके लिए ले आऊँ कि किस पात्र ने कौन से कथन कहे हैं, तो आप जो है मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।